Hello student, I am Kamla Thakur from Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan Darbhanga. In this video, I will be teaching you class first subject Sanskrit chapter 9th part first. Chapter's name is Dainik Upyogasya Vastuni. इसे इंग्लिश में कहते हैं daily use articles. It means प्रत्येक दिन के उपयोग में आने वाले वस्तु। तो बच्चों, इस चैप्टर में आपको डेली यूज में आने वाले वस्तु के बारे में पढ़ना है। तो देखिए, आपको पिक्चर के साथ दिखाया गया है। फर्स्ट में है जलम। जलम मीन्स पानी, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं वाटर। नेक्स्ट है फलम। फलम मीन्स फल। फल को इंग्लिश में कहते हैं फ्रूट्स। नेक्स्ट आसंदिका। आसंदिका मीन्स कुर्सी। कुर्सी को इंग्लिश में कहते हैं चेयर। नेक्स्ट पर्यंक। पर्यंक मीन्स पलंग। पलंग को इंग्लिश में कहते हैं बेड। क्रीडनकम। क्रीडनकम मीन्स खिलौना। खिलौना को इंग्लिश में कहते हैं टॉय। नेक्स्ट है व्यजनम। व्यजनम मीन्स पंखा। पंखा को इंग्लिश में कहते हैं फैन। नेक्स्ट है फेनिलम। फेनिलम मीन्स साबुन। साबुन को इंग्लिश में कहते हैं सोप। एंड लास्ट है घटः। घटः मीन्स घड़ा। घड़ा को इंग्लिश में कहते हैं पीचर। नेक्स्ट है अभ्यास। अभ्यास में दो क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों के नाम संस्कृत में लिखिए। तो सबसे फर्स्ट में है घड़ा। घड़ा को संस्कृत में कहते हैं घटः। नेक्स्ट है साबुन। साबुन को संस्कृत में कहते हैं फेनिलम। नेक्स्ट है पलंग। पलंग को संस्कृत में कहते हैं पर्यंक। नेक्स्ट है कुर्सी। कुर्सी को संस्कृत में कहते हैं आसंदिका। एंड लास्ट है फल। फल को संस्कृत में कहते हैं फलम। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों के नाम हिंदी में लिखिए। तो फर्स्ट में है आसंदिका। आसंदिका को हिंदी में कहते हैं कुर्सी। क्रीडनकम। क्रीडनकम मीन्स खिलौना। घटः। घटः मीन्स घड़ा। व्यजनम। व्यजनम मीन्स पंखा। एंड लास्ट है पर्यंक। पर्यंक मीन्स पलंग। So I think it's enough for today. I will meet you again with another video.